दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूटूब चैनल आर एनस है जूकेस न्यूज में दोस्तों इस वीडियो में हाजर हूँ नीट यानि की जो मेडिकल इंटरेंस एक्जाम है देशपर के जो MBBS और BDS कोर्सेज के लिए जो इंटरेंस एक्जाम का लाइव जित किया गया 5 मई 2019 को देशपर के 154 सेंटर्स में जिसमें दोस्तों ओडिसा में ये एक्जाम आजित नहीं की गई ती तो इसका दोस्तों यहाँ पर एलन केरियर इंस्टिटूट तो एलन केरियर इंस्टिट के बारे में बहुत यहाँ पर उनका नाम है पूरे देश में एलन प्रसिद है MBBS और नीट एक्जाम के लिए पूरे देश में कोटा एक हब है तो एलन केरियर इंस्टिटूट की और से जो नीट एक्जाम हुआ था उसका यहाँ पर analysis दिया है उन्होंने पूरा का पूरा तो इसमें आपको answer की भी मिलेगी और यह analysis मिलेगा तो दोस्तो physics का analysis किया है यहाँ पर LL Career Institute की और से तो total physics के question 45-45 थे जिसमें आप देख सकते हैं दोस्तो easy mechanism के यहाँ पर अगर बात करें तो easy question 6 थे heat से संबन्दी तीन question shm and wave से यहाँ पर दो question electrodynamics तो यह बारवी class से यह ग्यारवी से थे यह बारवी class से ठीक है यह questions दिये गए हैं अगर हम difficult question की बात करें ठीक है तो यहाँ पर total questions जो difficult थे यहाँ पर 11 थे में कोई भी नहीं आया था और easy थे 6 और medium थे 10 इस तरीके से पूरा का पूरा विबरन है ठीक है difficult हम question की बात करें तो यह आपके difficult questions आते हैं यहाँ पर दो और एक तीन सवाल difficult पूछे गए थे physics में बाकी medium और easy इस तर के सवाल थे अब यहाँ पर अगर हम 11 और 12 के questions को देखें तो 11 के यहाँ पर questions आये थे दोस्तो 49 questions पूछे गए थे 12 का ratio यहाँ पर था 11 परतिशत अगर हम paper के medium की बात करें physics की तो यहाँ पर 6% आपका difficult था 47 परसंट आपका easy था और 47 परसंट ही आपका medium था ठीक है topic wise दिया गया है था topic wise भी आप देख सकते हैं यह जितने topic देगा है mechanism heat shm and waves electrodynamics optics modern electronics तो यहाँ देख सकते हैं आप जो difficult level की अगर मैं बात करों यहाँ देख सकते हैं आप ठीक है इसके लाव दोस्तों यहाँ पर आपका जो chemistry का है chemistry में 45 सवाल पूछे गए थे और जिसमें difficult आपके सवाल थे 5 ठीक है तो यह आपका analysis है 11 और 12 में भी देख सकते हैं 11 में 7 5 और 9 ठीक है इस तरीके से यहाँ पर यह देख सकते हैं या कि बारवी के एक दो सवाल जादा आये हैं बारवी के syllabus से यह आपके सामने है ठीक है तो 56 परतिसत यहाँ पर बारवी के सवाल पूछे गए 11 के 44 परसंट आपके बारवी के ठीक है अब यहाँ पर आपकी आती है यह आपकी आती है biology ठीक है तो biology में आप देख सकते हैं दोस् analysis है ठीक है distribution of 11, 12, 50, 50 percent biology के सवाल 11, 12 में पूछे गए थे और अगर हम level की बात करें biology का तो easy level 62 फिश्टी था और medium level आपका 31 फिश्टी था और difficult level 7 फिश्टी था ठीक है तो यह तो हो गया दोस्तो आपकी बात हो गई इसके paper के level की इसके लाओ दोस्तों यहाँ पर 4 code थे आपके ठीक है 4 code कौन कौन से थे Q1 से Q6 और S1 से S6 P1 से P6 और R1 से R6 यह paper के code थे तो आप paper का code Q1 से Q6 के answer की देख सकते हैं आपके सामने है Alan Karen Institute की तरफ से और यह Q1 से लेके Q6 तक की थी आप अपना देख सकते हैं आपके पास जो भी paper की PDFI है जो भी paper आपके पास था उसके आधार पर आप देख सकते हैं यह आपका answer की है यह Q1 से Q6 की है ठीक है code इसके लाओ आपका S1 से S6 भी आप देख सकते हैं तो description में भी दोस्तों आपको यह paper का level plus answer की जो सारे के सारे code है ठीक है चार code थे जिसमें एक से लेके 6 तक उनको विवाजित किया गया था यह S1 से लेके S6 तक का यहाँ पर paper code है तो इसके आधार पर आप अपना मिलान कर सकते हैं ठीक है इसके अलावा दोस्तों आप बात करें अगले question की तो P1 से P6 का देख सकते हैं तो यह आपके सामने P1 से P6 का open हो रहा है answer की यह आप सामने देख सकते हैं तो यह P1 से लेके P6 का ठीक है इसके अलावा अब बच गया आपका R1 से R6 तो यह आपका जो नीट एक जाम 2019 का R1 से लेके R6 का और दो चार मेरे पास comment भी आये थे जिसमें R6 के बारे में पूछा गया था उसकी answer की है तो यह R1 से लेके R6 तक का जो पेपर कोड था 180 सवालों का तो उनकी answer की है तो एलन केरियन इस्टिटूट की तरफ से यह चीज़े जारी की गई है कल देर रात को इनको रिलेज कर दिया गया था answer की को लेकिन समय अभाव के करण में नहीं बना पाया वीडियो तो जो भी आपके आस्पडोस में बच्चे हैं नीट का जिनोंने एक्जाम दिया है या आपके रिलेशन्स में हो तो उन तक भी ये पेपर की answer की भेजिएगा और अगर कमेंट करके बताना चाहें तो कितने नंबर आप इस answer की क्या कोडिंग प्राप्त कर रहे हैं वो भी बताईएगा इसके लाव दोस्तों जो official answer की है ठीक है वो भी बहुत जल्द आपके सामने होगी तो उसका भी हम वीडियो आप लोगों के लिए बना देंगे जिस दिन आएगी माई के अन तक बोला जा रहा है तो तब तक आप वेट करिए इससे पहले एलन केरियर इंस्टिटूट के आप मिला सकते हैं इसके अलाव दोस्तों अगर आप लोगों को CLC यानि केरियर लाइन कोचिंग सीकर का भी अगर आप पॉनसर की चाहिए तो कमेंट करके मुझे जरूर बता दिएगा तो उसमें गुजारिस करूँगा कि आज जहां जहां भी देश में जो पांचवी चरण का मतदान है तो आप कोलिंग बूथ तक जरूर जाईएगा सबसे पहले मतदान करिएगा और देश हित में अपना योगदान दे तो एक पार पुने में मतदान की गुजारिस करता हूँ सभी अपना मत अमुल्लेवत आप किसी को भी दें मैं किसी पार्टिक्सिस का नाम नहीं ले रहा लेकिन किसी को भी दें वोट जरूर करें ये एक अधिकार है और आपका करते हो भी जैहिन जैभर